लंबे समय से पेट की उपरी हिस्से में दर्द होना और आपको अगर पता है कि अल्टरसाउंड में उसमें गॉल बेडर में आपके पथरी है और उसका दर्द है ये तो उससे कई जानलेवा कॉम्प्लिकेशन्स भी हो सकती हैं जानते हैं कैसे तो फ्रेंड्स गॉल बेडर स्टोन्स नॉर्थ इंडिया में एक काफी कॉमन प्रॉब्लम है और गॉल बेडर की पत्री का जो बुक्खे लक्षन है वो है पेट के दाइनी तरफ उपरी हिस्से में दर्द होना जहां पे हमारा चेस्ट और अब्डॉमन मिलता है पसलियां जा खतम होती है यहां से इस हिस्से में इस हिस्से में सबसे कॉमनली गॉल बेडर स्टोन्स का दर्द होता है और यह दर्द काफी पेशेंट्स में कमर में और पंदेते एक में भी जा सकता है यह इनीशियल सिम्टम होता है ज्यादतर मरीजों का और कई मरीजों को फिर जब हम हम stres करते हैं तो उसमें Gall Butter Stones आते हैं अब Gall Butter Stones का इलाज एख ही है कोई दवाई से इसका इलाज नहीं हो सकता इसको सिर्दव हम aquest Philippeans hey Durbin के operation से निकालन लिद की सोब आपकल कर सकते हैं बहुत सरे मरीज operation की डर से या इस is sense of loss की वज़े ऐसे और यह बिमारी बढ़ती रहती है, तो इसमें बहुत सारे ऐसे कॉम्प्लिकेशन्स पैदा होने का रिस्क रहता है, जिसमें लाइफ का भी रिस्क हो जाता है, जैसे कि इन्फेक्शन जिसको हम अक्यूट कॉलिसस्टाइटिस गोलते हैं, गॉल बेटर में पस पढ़ जाना, गॉल बेटर का पत्थर स्लिप होके नली में आ जाता है, तो इसको हम गॉल बेटर का स्टों स्लिप होके पैंक्रियास को इंजर करता है, तो इसे पैंक्रेडाइटिस होता है और फाइनली सबसे important और सबसे risky complication कुछ patients में ये cancer तक भी बना सकता है गॉल ब्रेडर का ये सारे ही complications preventable हैं उन मरीजों में जिनको पता है कि उनके गॉल ब्रेडर में stones है और जिनको बार बार तकलीफ हो रही है ये right hypochondrium right side of abdomen में pain के साथ लेकिन वो operation से बचना चाह रहे हैं अभी पिछले महीने ही हमारे पास एक रेक्टी आये जिनको गॉल ब्रेडर की बीमारी का पता 20-22 साल से था अल्ट्रसाउंड में उनने पता थे कि गॉल ब्रेडर में stones है तब वो शायद करीब रहे होंगे 30-32 साल के आज जब मिर्पस आये दू महीने पहले तो करीब 50 प्लस age थी उनकी बहुत severe pain और जब मैंने पेट पे हाथ रखा तो एक गांट जैसा फील हुआ अल्ट्रसाउंड कराए तो उसमें गॉल ब्रेडर में गांट थी पत्थर के साथ सीटी कराए तो cancer की गांट निकली और unfortunately वो cancer की गांट पूरे लिवर में फैल हुई थी अब उसनका हमने सारे टेस्ट चप कराया तो konfirm किया कि वो cancer गॉल ब्रेडर का ही था उसमें बहुत स का कैंसर है जिसका कोई definitive इलाज हमारी साइंस में आज की तारिख में थोड़ी सी उमर बढ़ा ही जा सकती है तक्लीफ कम की जा सकते हैं कीमोथेरपी देखें लेकिन कैंसर का क्योर पॉसिबल नहीं है क्योंकि कैंसर गॉल बेटर लास्ट इस्टेज में ला इलाज होता है अब सिरफ बावन साल की उमर में अब उनकी लाइफ ट्रैक्टिकली खाता है टोटली प्रिवेंटेबल थिंग तो सोचिए हमें जब डॉक्टर होते वे इतना अफसोस होता है तो उस विक्ति के उपर उसकी फैमिली के उपर जब उन्हें पता चलता है कि ये बिमारी से तो वो पूरी तरह से बच सकता था तो कितना अजीब लगता होगा सेंस ओफ लॉस ओफ लाइफ हम सोच नहीं सकते कितनी बड़ी चीज है सिरफ एक उपरेशन और इलाज से बचने के लिए दूसरा हम लोगों के मन में है कि इस अपरेशन का रिस्क जो दूर्बीन से लेपरोस्कोपिक कॉलिस टेक्नी हम करते हैं गॉल बड़र स्टोन के लिए इसका रिस्क सिरफ 0.2% है बेस्ट हैं तो 0.2% रिस्क कुछ भी नहीं है बजाए इसके कि हम यह बिमारी को रखे रहें और अपने प्राइम ओफ लाइफ में लास्ट स्टेज कैंसर हमें हो जाए तो फ्रेंड्स प्लीज टेक केर अपने कोई भी पेट के सम्मनित सिम्टम्स को इग्नोर ना करें और गॉल बेडर स्टोन्स अगर आ जाएं और वो अगर आपको तकलीक दे रहे हैं तो तुरंत डॉक्टर के कहने पर इलाज कर रहे हैं थैंक यू